नमस्कार दोस्तों, Pooja design and stitching में आपका स्वागत है। आज हम एक टोपी बनाने वाले हैं। तो ये देखिए, ये लाइनिंग का फैब्रिक है। कॉटन में मैंने जो मोटा फैब्रिक आता है पेटीकोट वगैरह का, वो मैंने यहाँ यूज़ लिया है। और ये साड़ी के ब्लाउज़ में से बचा हुआ फैब्रिक है, तो इसका कलर बहुत सुंदर था, तो मैंने सोचा इसकी टोपी बनाते हैं। तो मैं इसकी टोपी बना रही हूँ। ये देखिए, ये जो फोर फोल्ड में है ये, तो बीस बाई बीस का ये हमारा फैब्रिक है पूरा। और ये देखिए किस तरीके से हम मेजरमेंट लेते हैं बच्चे की सिर का, वो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देती हूँ, क्योंकि फिक्स मेजरमेंट किसी का नहीं होता, सबका अलग अलग होता है सिर का। इसलिए हमें ये देखिए, जैसे इस तरीके से हमारा सिर है और इधर दोनों ये कान है, तो ये देखिए हमें टेप को कहाँ बच्चे के रखना है, तो कान से नीचे रखना है, ये देखिए। और ऐसे हमें घुमाते हुए और इस कान के नीचे तक यहाँ लाना है। ये देखिए जो दोनों पॉइंट पर मैंने निशान लगाया है, इस तरीके से आप नाप लेंगे तो बिल्कुल आपके बच्चे का जो जो टोपी बनेगा वो एकदम बिल्कुल परफेक्ट बनेगी यहाँ पर। और ये देखिए, मैं जैसे मैंने जो जिस बच्चे के लिए मैं बना रही हूँ तो उसके पूरा राउंड अट्ठारह उन्नीस इंच के समथिंग आ रहा है। तो ये देखिए मैं यहाँ पर वो अठारह उन्नीस, मैंने बीस इंच ये पूरा फैब्रिक रखा है, बीस बाई बीस का। और ये देखिए हम एक साइड से हम इसकी लंबाई ले लेंगे, तो ये साढ़े नौ मैंने लेके और इस तरीके से गुलाई यहाँ पर लगा दूंगी, तो साढ़े नौ का डबल हो जाएगा, तो ये अट्ठारह उन्नीस तक ही हमारा बन पाएगा। हाफ इंच या एक इंच कुछ ज़्यादा छोटा बड़ा नहीं होता टोपी में, इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो उसका कोई ज़्यादा वो नहीं है। हल्का सा मैं यहाँ पर बड़ा लेके ही चल रही हूँ। तो ये सर्कल हमारा यहाँ पर रेडी हो गया है, ये देखिए इस तरीके से। तो ये थोड़ा बड़े बच्चे के साइज का है, छोटे बच्चे का आप उसके अकॉर्डिंग लें। और ये देखिए साड़ी में से ये मेरा ब्लाउज में से ये फैब्रिक बचा था, तो उसका मैं यहाँ यूज कर रही हूँ, जॉर्जेट में मेरा फैब्रिक है। तो इस तरीके से इसको अच्छे से रख लेंगे और चारों तरफ पिन लगाकर पूरी जो राउंड सर्कल पर हम एक बार स्टिच लगाकर एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ पर काट देंगे। तो ये देखिए मैंने पूरा अच्छे से काट दिया है। कॉटन का फैब्रिक हो तो आप डायरेक्ट काट सकते हैं, लेकिन ये साड़ी का था तो ये क्या है कि छोटा बड़ा हो जाता कटिंग में, इसलिए मैंने इसको बाद में काटा है। अब ये देखिए बिल्कुल सर्कल को बीच में से हम फोल्ड कर लेंगे, या तो आप इस तरीके से छः से सात इंच के बीच में निशान लगा लें, अगर आप ये देखिए, या फिर इस तरीके से उठा के कहीं भी आप एक कट लगा लें। ये देखिए मैंने एक कट लगा लिया है और ये निशान मैंने यहाँ लगा लिया। अब हम इसको वापस से फोल्ड करेंगे। अब ये कट देखिए, जहाँ पर कट हमारा मिल रहा है वहाँ एक दूसरा कट भी लगा लें, तो दो कट हमारे एक जगह ही हो गए। तो जितना ये दोनों कटों के बीच का जितना है, ये देखिए मेरा साढ़े पाँच इंच के समथिंग आ रहा है, ये छः पाँच या सात इंच के बीच में ही आता है लगभग।
ये देखिए मैं बच्चों की खूब सारी टोपियाँ बनाती हूँ तो उसमें यही जो माप होती है यही होती है। तो अब ये देखिए अलग अलग साइज की, किसी में थोड़ा कम किसी में ज़्यादा। ये दो बीच का जो फैब्रिक है यहाँ पर हमें प्लेटें नहीं डालनी है, इसलिए मैंने यहाँ पर क्रॉस लगाया है और बाकी का जो पूरा एरिया हमारा सर्कल का है उसमें हमें प्लेटें डालनी है। तो ये देखिए जैसे अट्ठारह उन्नीस के समथिंग मुझे पूरा राउंड रखना है, तो इसको टेप को घुमाते जाएं और इस तरीके से ये देखिए मैंने उन्नीस इंच पर यहाँ पर निशान लगा लिया है और बाकी का जो सर्कल बचा है उसको देखिए इस तरीके से उठाते जाएं, प्लेटें बनाते जाएं, उठाते जाएं और प्लेटें बनाते जाएं। पूरे में हमें जहाँ मैंने निशान लगाया उन्नीस इंच का वहाँ तक आपको ये प्लेट्स ऐसे डालनी है। हमें सिर्फ एक आइडिया यहाँ पर लेना है। ये मेरी बाईस के समथिंग आ रही है यहाँ पर। तो ये देखिए जो सर्कल का सेंटर पॉइंट हमने लिया, ये मैंने सेंटर देखिए ये सेंटर लिया है यहाँ से बिल्कुल। तो ये हमारे जो सिर के बीच के जो ललाट ललाट होता है यहाँ से, वहाँ बिल्कुल सेंटर पॉइंट है ये। तो सेंटर के जैसे हमारी बाईस प्लेटें आई है तो सेंटर के ग्यारह इधर और ग्यारह इधर, इसमें आपके एक दो ऊपर नीचे हो सकती हैं, वो कोई बड़ा इशू नहीं है। तो ये देखिए नीचे के जो दो कट थे वहाँ से हमें प्लेटें बनाना चालू करना है, वो बीच का एरिया हमें छोड़ देना है। तो ये देखिए आप उसके प्लेटों की चौड़ाई इस तरीके से लें ताकि आपकी जो जितनी भी आपकी काउंटिंग आई है प्लेट्स की वो आपकी हाफ हाफ में कट से डिवाइड हो जाए। ये देखिए मैं इस तरीके से लगा रही हूँ। तो ये देखिए लगभग मैं ग्यारह प्लेट इस तरीके से ले लूँगी जहाँ तक हमारा सेंटर का कट आएगा। ये देखिए चाहे तो आप मेरी प्लेटें ये काउंट कर सकते हैं, मैं ग्यारह प्लेट तक सेंटर तक यहाँ पर ले जाऊँगी। ये देखिए सेंटर है हमारा, तो ये मेरी ग्यारह प्लेटें पूरी हो गई। अब दोबारा हमें यहाँ से ये देखिए ग्यारह प्लेटें और डालनी है, तो इस तरीके से ग्यारह ग्यारह बाईस हो जाएंगी। अगर बाईस आपका जो टोटल काउंटिंग में अगर एक दो ऊपर नीचे भी होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि प्लेटें छोटी बड़ी हो जाती हैं तो उसका कोई इशू नहीं है। अगर कम ज़्यादा रहता है तो आप बीच में एक दो प्लेटें और डाल सकते हैं, पट्टी को जॉइंट करते वक्त भी डाल सकते हैं या पहले भी आप डाल सकते हैं। ये देखिए ये प्लेटें हमने कंप्लीट कर ली हैं। अब मैं एक बार पूरा ये देखिए टेप से इस राउंड को मेजर करूंगी जहां से हमने प्लेट डाली है। तो उन्नीस इंच के समथिंग ये हमें रखना है। ये देखिए हमारा कितना आता है वो मैं आपको दिखा देती हूँ अभी। ये देखिए ये साढ़े उन्नीस इंच आया मेरा, हाफ इंच एक्स्ट्रा है। तो या तो मैं हाफ इंच की कोई प्लेट इस तरीके से यहाँ पर डाल दूँगी बीच में, ये देखिए, या फिर इसको ऐसे ही मैं छोड़ दूँगी क्योंकि हाफ इंच का बहुत ज़्यादा कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है इसका। अब ये देखिए बैक साइड में जहाँ गर्दन पर ये हमारा इस तरीके से ये चौंच सी निकल जाती है, तो इसको हमें थोड़ा सा राउंड दे के कट कर देना है यहाँ से। इससे क्या है कि बिल्कुल गर्दन पर सेफ बहुत अच्छे से आएगी और बिल्कुल फिट हो जाएगी। ये देखिए हल्का सा हमें इस तरीके से निकाल देना है और यहाँ पर भी हमें वापस से सिलाई लगा के इसको नीचे से दोनों फैब्रिक को जोड़कर पक्का कर देना है। ये देखिए मैंने यहाँ से टाँका लगा लिया है। अब ये देखिए मैंने पट्टी ली है, तो 19 इंच हमारा जो एरिया है, जो प्लेटें हमने डाली है वो, तो मैंने यहाँ पर इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि जितना था उतना मैंने ले लिया, एक्स्ट्रा हो तो हम कटिंग कर देंगे। तो आपका जितना राउंड नाप का आया है आप प्लेट उतनी बड़ी है पट्टी लें। पट्टी की चौड़ाई मैंने यहाँ पर बीस और सॉरी चार इंच चौड़ाई रखी है और बीस इंच यहाँ पर लंबाई रखी है। एक डेढ़ इंच एक्स्ट्रा निकलेगा वो हम कटिंग में निकाल देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने लाइनिंग भी लगाई है पट्टी में। अगर आपके पास कपड़ा एक्स्ट्रा है तो आप इसी की डबल फोल्ड करके लगा सकते हैं। मेरा कपड़ा यहाँ पर कम था ब्लाउज का, तो मैंने यहाँ पर लाइनिंग भी इसमें लगा ली है। अब ये देखिए अब इसको हम इस तरीके से, ये नीचे की साइड हो गया तो उधर भी हमारा कोई सिलाई का जॉइंट वगैरह नहीं दिख रहा, और इसको इस तरीके से ये मार्जिन रखते हुए इसके ऊपर हम फोल्ड कर देंगे पट्टी को। पट्टी लगाना बिल्कुल आसान है और इस तरह की पट्टी जब टोपी पे लगती है तो वो सुंदर भी लगती है। अब ये देखिए इसको ऐसे हम फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल नीचे वाली सिलाई ना दिखे, इस तरीके से आप बिल्कुल किनारे किनारे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएं। ये देखिए बिल्कुल मैं किनारे से यहाँ सिलाई ले रही हूँ, एकदम अच्छे से दबाते हुए कपड़े को। जहाँ हमें फिनिशिंग देनी होती है उस बात का आप ध्यान रखें, वहाँ कभी भी हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। आराम से काम करते हुए फिनिशिंग के साथ काम करें, वो जब आपके काम को कोई देखता है तो उसको भी वो सुंदर लगता है। और अगर जगह अगर आप खुद इस तरीके से काम करोगे तो आपका खुद का भी आत्मविश्वास बढ़ता है कि हमें कितनी फिनिशिंग से हमने काम किया है।
ये देखिए पूरा ये मैंने यहाँ पर लगा लिया। ये मेरी एक्स्ट्रा पट्टी तो इसको मैं कट कर दूँगी। ये देखिए यहाँ से इसको कट कर देंगे बिल्कुल बराबर दोनों साइड से, ये भी कट कर बिल्कुल बराबर हो गई है। ये देखिए, और आप चाहें तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं और इस पर डबल सिलाई भी लगा सकते हैं। मेरे पास ये देखिए एक लेस पड़ी हुई थी इसकी मैचिंग की। ये देखिए कई बार कस्टमर होते हैं वो दूसरी लेस लगवा लेते हैं और जो ब्लाउज में लेस आती है वो वो नहीं लगवाते या फिर हैवी वर्क करवाते हैं, तो कुछ लेस वगैरह इस तरह के हमारे पास बची हुई मिल मिल जाती है। तो ये देखिए मैंने इस पर लगा दी तो इसका लुक और भी अच्छा आ रहा है। दोनों किनारे पर मैंने लेस पर यहाँ पर सिलाई लगा दी है। ये देखिए कितनी सुंदर हमारी ये टोपी बनी है और बिल्कुल फिटिंग की। ये देखिए अब जो बैक साइड में राउंड में जो पट्टी हम बांधने की बनाते हैं वो मैं यहाँ पर बनाऊंगी। तो ये ब्लाउज का जो मेन फैब्रिक है वो तो मेरे पास कम था, तो मैं लाइनिंग की फैब्रिक की यहाँ पर लगा दूंगी इसमें पट्टी। ये देखिए सेंटर, दोनों का सेंटर ले लिया है और सेंटर से सेंटर को मैच करते हुए हम इस तरीके से इस डोरी को यहाँ पर लगा देंगे। मैंने सभी टोपियों में किस तरीके से सेंटर को सेंटर से मैच करते हुए डोरी लगाना बताया हुआ है। और मेरे चैनल पर तरह तरह की टोपियां मैंने अलग अलग पैटर्न से बच्चों को और हर एज के बच्चे के लिए बन बनाई है। अगर आपको टोपियां बनाना सीखना है तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो आप देखें। इस तरीके से ये लगभग टोपी हमारी यहाँ पर कंप्लीट सी हो गई है, बस एक ये पट्टी हमारी यहाँ पर बाकी है। तो ये देखिए इसको इस तरीके से दबाते हुए बिल्कुल सिलाई ना दिखे, इस तरीके से इसको कवर करते हुए अच्छे से बना लें। ये जो पट्टी हम बनाते हैं इसको थोड़ा सा हल्का सा मोटा, मतलब मीडियम साइज़ का बनाएं ताकि बच्चे की जब बांधते हैं तो वो गले में चुभे ना। ज़्यादा पतली होती है वो थोड़ी चुभती है, धोने के बाद और भी पतली हो जाती है, इसलिए इसको उस हिसाब से बनाएं। तो ये देखिए इस तरीके से लगभग डोरी भी बनकर हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। वीडियो हमारा कंप्लीट होता है। और इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.